रोहिश शेर्मा को वर्ल्ड किर्केट का टाइगर बताया कहा हिटमैन को बनी रहना चाहिए कप्तान औस्टेलिया के खिलाब विस्वटेस्ट चेंपियनसिप का फाइनल मैच गवाने के बास से रोहिश शेर्मा आलो चकों के निसानी पर है यही नहीं रोहिश शर्मा से कप्तानी चीने जाने तक की मांग की जा रही है वैसे इन सबी बातों को बीच औस्टेलिया के एक दिगज ने ब्रेडली का समर्थन किया है उन्होंने कप्तान बनाए रहने की बकालत की है कंगारू टीम के पूर्वित तेज गैंदवाज ब्रेडली ने रोहिश शर्मा की जम कर तारीफ की है ब्रेडली ने रोहिश शर्मा को वर्ल्ड गर्केट का टाइगर बताया है दिगज ब्रेडली ने कहा रोहिश शर्मा बहुत कूल और सुकून बाले हैं और वह पुल सौट के सबसे अच्छे खिलाडी मैं से एक है जिस तरह से वह अटेक करते हैं और गेंदवाजों को नियंतरित करते हैं वर्ल्ड गर्केट के टाइगर है रोहिशर्मा बतोर कप्तान टीम इंडिया के लिए असफल सावित हुए उनकी अगवाई में भार्टी टीम ने बहुत कम समय में दो ट्रॉफी गवादी है वैसे आपको बताते हैं कि रोहिशर्मा के गिंती दुनिया के सफल खिलाडियों में होती है हिट मैन रोहिशर्मा ने अब तक 50 टेस्ट 243 वंडे और 148 ट्वंटी अंतरराष्ट्य मैश खेले है रोहिशर्मा के बारे में आपका क्या कहना है हमें कॉमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं आभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में